जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज है 30 अगस्त। चलिए आज का देखते हैं करंट अफेयर्स। पहला प्रश्न है, हाल ही में किसे सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? कुलदीप सिंह, पंकज कुमार सिंह, प्रदीप चंदन नायर या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा पंकज कुमार सिंह। पंकज कुमार सिंह को सीमा सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। इसके पहले बीएसएफ के महानिदेशक कौन थे? वो थे राकेश अस्थाना, जो अब दिल्ली पुलिस आयुक्त के प्रमुख हैं। बात करें सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। और प्रकाश सिंह समिति का संबंध किससे है? वो है पुलिस सुधार से। और बात करें ऑपरेशन शरद हवा बीएसएफ के द्वारा ही चलाया जाता है। और नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के महानिदेशक कौन है? वो है नासिर कमल। और असम राइफल्स के इक्कीसवें महानिदेशक कौन है? वह है प्रदीप चंदन नायर। अब बात करें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? वह है अरुण कुमार मिश्रा। और भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष कौन है? वह है टीबी नरेंद्र। इसके पहले इसके अध्यक्ष कौन थे? वो थे उदय कोटक। बात करें नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष, वो हैं रेखा मेनन। और सीआरपीएफ के अध्यक्ष या महानिदेशक कौन? वो हैं इस समय कुलदीप सिंह। और सीबीआई के अध्यक्ष कौन है? वो है सुबोध कुमार जायसवाल। चलिए अगला प्रश्न है, जो लोग चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए एवं शेयर भी कर दीजिए। और जो लोग सब्सक्राइब किए हैं वो लोग भी प्लीज़ एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए। छः सितंबर से पंद्रह सितंबर 2021 तक आयोजित होने वाले शेयर्ड डेस्टिनी 2021 अभ्यास में कौन सा एक देश भाग नहीं लेगा? भारत, मंगोलिया, पाकिस्तान, थाईलैंड। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा भारत। इसमें भाग लेने वाले देश कौन-कौन हैं? वो हैं चीन, मंगोलिया, थाईलैंड और पाकिस्तान। और बात करें हैंड इन हैंड एक्सरसाइज, यह होता है भारत और चीन के बीच। बात करें मैत्री युद्ध अभ्यास किसके बीच होता है? यह होता है भारत और थाईलैंड के बीच। और काजिंद युद्ध अभ्यास किसके बीच होता है? यह होता है भारत और कजाकिस्तान के बीच। और वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास किसके बीच होता है? यह होता है भारत और अमेरिका के बीच। बात करें ओमफेक्स युद्ध अभ्यास, ये अंडमान और निकोबार में हुआ। इसमें भारत की तीनों सेनाएं भाग लेती हैं। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने बी इंटरनेट ऑसम कार्यक्रम लॉन्च किया है? Twitter, Google, Reliance Jio, Facebook. तो इसका सही आंसर होगा गूगल। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन सी इंटरनेट कंपनी एक्सप्लोरर को बंद करने की घोषणा की है? ट्विटर, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? तो हैं सत्य नडेला। सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे अपना कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? अजय कुमार, एस रमन, रतनलाल या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा अजय कुमार। अजय कुमार को भारतीय रिजर्व बैंक ने अपना कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना यंग हिल्टन समिति की सिफारिश पर 1934 अधिनियम के तहत 1 अप्रैल 1935 में हुआ। और भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? यह है मुंबई में। अब बात करें भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? वो हुआ 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। अब भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर कौन होते हैं? उसमें चार होते हैं। कौन कौन? रविशंकर, माइकल पात्रा, राजेश्वर राय और एम के जैन। इस समय यही लोग चार लोग हैं। और बात करें भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर, वो थे आसमॉर्न सॉरी ऑसबॉर्न स्मिथ। और भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर की अगर बात की जाए तो थे सी डी देशमुख। और मौद्रिक नीति समिति के अध्यक्ष कौन होता है? वो होता है भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर। इस समय भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर कौन है? वो है शक्तिकांत दास। कौन से नंबर के? पच्चीसवें नंबर के। बात करें मणि ऐप किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया आरबीआई ने। ब्लाइंड लोगों को नोट पहचानने के लिए यह ऐप लॉन्च किया गया। चलिए अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में किसने राष्ट्रीय खाद्य पोषण अभियान शुरू किया है? नरेंद्र सिंह तोमर, थावरचंद गहलोत, एस गणेशन या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा नरेंद्र सिंह तोमर। चलिए, फूड और एग्रीकल्चर संगठन का मुख्यालय कहाँ है? यह है रोम, इटली में। और बात करें 2020 का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? वह दिया गया वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया। और बात करें वर्ल्ड फूड प्रोग्राम सेफ्टी दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है प्रतिवर्ष 7 जून को। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में तमिलनाडु के राज्यपाल को पंजाब का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। तमिलनाडु के राज्यपाल इस समय कौन है? थावरचंद गहलोत, बनवारी लाल पुरोहित, एस गणेशन या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु के राज्यपाल इस समय कौन है? वो है बनवारी लाल पुरोहित।
कर्नाटक के राज्यपाल कौन है? वो हैं थावरचंद गहलोत। और मणिपुर के राज्यपाल कौन है? वो हैं एस गणेशन। बात करें भारत की पहली महिला राज्यपाल, वो थी सरोजिनी नायडू। और बात करें लौटते हुए मानसून से किस तट पर वर्षा होती है? वो होती है कोरोमंडल तट पर, यह भी तमिलनाडु में ही पड़ता है। अब बात करें बृहदेश्वर मंदिर को किस नाम से जाना जाता है? वो जाना जाता है राजराजेश्वर मंदिर के नाम से, और इसे दक्षिण का मेरू और ग्रेट इंडियन चोला मंदिर भी कहते हैं। बात करें मीनाक्षी मंदिर किसमें निर्मित हुआ है? तो द्रविड़ शैली से निर्मित है। कहाँ है यह? यह भी तमिलनाडु में है। चलिए अगला प्रश्न है, स्वीप का कार्यक्रम, स्वीप कार्यक्रम का संबंध किससे है? नीति आयोग, उच्च न्यायालय, भारतीय निर्वाचन आयोग, भारतीय रिजर्व बैंक। तो इसका सही आंसर होगा भारतीय निर्वाचन आयोग। स्वीप का कार्यक्रम का संबंध किससे है? भारतीय निर्वाचन आयोग से। चलिए, यह दो दिवसीय कार्यक्रम है, इसे भारतीय निर्वाचन आयोग ने शुरू किया। बात करें निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी 25 जनवरी 1950 को। और निर्वाचन आयोग के विषय में संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? वह दिया गया है अनुच्छेद 324 से 329 तक। और मुख्य निर्वाचन आयुक्त इस समय कौन है? वह है सुशील चंद्रा। बात करें भारत के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? वो थे शिवकुमार सेन। और भारत की एकमात्र महिला निर्वाचन आयुक्त कौन थी? वो थी रमा देवी। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा राज्य में शिशुओं के लिए न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन टीकाकरण अभियान शुरू किया गया है? उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश। मलेरिया को, मलेरिया के लिए यह न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन लगाया जाएगा। यह भारत की पहली न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन है। यह मलेरिया को रोकने के लिए लगाया जाएगा। और बात करें भारत का रेबीज मुक्त पहला राज्य कौन है? वह है गोवा। अब बात करें आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री इस समय कौन है? वो है जगन मोहन रेड्डी। और असम के मुख्यमंत्री कौन है? वो है हेमंत बिस्वा शर्मा। और बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? वो है नीतीश कुमार। और बात करें गोवा के मुख्यमंत्री इस समय कौन है? वो है प्रमोद कुमार सावंत। और हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? वो है मनोहर लाल खट्टर। बात करें केरल के मुख्यमंत्री तो है पिनरई विजयन। और कर्नाटक के मुख्यमंत्री इस समय कौन है? वो है बसवराज बोम्मई। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन सा राज्य राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का दूसरा राज्य बन गया है? तो कौन सा है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, उत्तराखंड। तो इसका सही आंसर होगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का दूसरा राज्य बन गया है। और पहले राज्य की बात की जाए तो पहला है कर्नाटक। चलिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कर्नाटक। अब तक कुल तीन बार शिक्षा नीति में परिवर्तन किया गया है, उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ छियासी में और 2020 में। बात करें जीडीपी का कितना प्रतिशत शिक्षा पर खर्च होगा, वो होगा छः प्रतिशत। और मूल संविधान में किस सूची का विषय था? तो यह था राज्य सूची का। लेकिन बात करें बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत शिक्षा को अब समवर्ती सूची में शामिल कर दिया गया है। बात करें क्रिप्टो करेंसी को मान्यता किस देश से, किस देश ने दिया? वह दिया क्यूबा ने। तो चलिए आज का करंट अफेयर्स यही था। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। चलिए मिलते हैं फिर कल नए वीडियो में नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।